किसी की किस्मत अच्छी बोलने से पहले एक बार उसके पीछे की मेहनत जरूर देख लेना। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल सितंबर 2024 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड वृषभ राशि के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेगमेंट पर, सेक्टर पर विश्लेषण करते हैं। इस बार भी वैसा ही करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूँ आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। तो आइए अब आरंभ करें मासिक राशिफल सितंबर 2024। लाभ, गेन, प्रॉफिट, एप्रिसिएशन, सक्सेस, इन सभी के लिए, यश के लिए, पुण्य के लिए राशि से इलेवंथ हाउस से लाभ भाव से विश्लेषण किया जाता है। आपकी राशि के लाभ भाव के स्वामी हैं बृहस्पति अर्थात गुरु, जो कि राशि भाव में फर्स्ट हाउस में विराजमान है। जहां तक बृहस्पति की दृष्टियों का सवाल है, वो राशि स्थिति से भी ज़्यादा जहां पर उनकी दृष्टि पड़ रही है वो माना जाता है। तो बृहस्पति की दृष्टि शिक्षा और संतान भाव पर, सप्तम भाव पर और साथ ही साथ भाग्य भाव पर पड़ रही है, जो कि बहुत सुखद स्थिति है। लाभ भाव में राहु स्थित है। राहु लाभ भाव में होने से व्यक्ति अपने दिमाग से, अपनी बुद्धि से, अपने आइडिया से, अपनी युक्ति से बहुत ज़्यादा कमाता है। जो लोग मेहनत करके कमाते हैं उससे कई गुना ज़्यादा वो अपनी बुद्धि से कमा सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में सितंबर 2024 में आपको बुद्धि का इस्तेमाल या प्लानिंग का इस्तेमाल, आइडिया का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। आपको मेहनत बेशक करनी है, लेकिन उसके साथ में दूरदर्शिता भी रखनी है कि मैं जिस क्षेत्र में मेहनत कर रहा हूँ, जिस सेक्टर में या जिस लाइन पर मेहनत कर रहा हूँ, वो मेहनत मुझे योग्य फल दे पाएगी या नहीं दे पाएगी। दूसरों की देखा देखी आप भी सेम काम करें, वो नहीं करना है। सितंबर 2024 आपके गेन के लिए, आपकी इनकम के सोर्स के लिए बहुत सुखद है। यहाँ पर जो लोग राजनीति क्षेत्र में या एजुकेशन सेक्टर में, उनके लिए सबसे सुखद स्थिति है। अर्थात आपको सोर्स ज़्यादा मिलेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा मिलेगी, उसका आपको इस्तेमाल करना है। सही समय पर आपको उस अवसर को झपटना है। जो लोग आईटी सेक्टर में हैं, सॉफ्टवेयर में है, एप्लीकेशन में है या एमएनसी में कामकाज करते हैं, उनको यहाँ पर अपने आइडिया से, अपनी सोच विचार से बहुत ज़्यादा कमाई का मौका मिलेगा। बहुत अच्छे चांसेस उनको आएंगे डेवलप के या प्रमोशन के। 16 सितंबर 2024 से सूर्य की दृष्टि भी लाभ भाव पर होगी। तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी जॉब कर रहे हैं या जो लोग मार्केटिंग में हैं, मैनेजमेंट में, उनकी स्थितियां यहाँ पर बहुत सुखद रहेगी।
साथ ही साथ यहाँ पर आपको भाग्य का साथ मिलेगा। शनि जो कि भाग्य का अधिपति होकर के आप कर्म भाव में स्थित है और जब कर्म करेंगे तो ही लाभ की स्थिति मिलती है। तो ऐसी स्थिति में लाभ की स्थिति आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद है। शुक्र से संबंधित कामकाज करने वाले लोगों के लिए भी सितंबर 2024 लाभदायक स्थिति में है। तो आप चाहे सिगरेट, शराब या तंबाकू से संबंधित कोई कामकाज करते हो, फैशन कॉस्मेटिक से संबंधित कोई कामकाज आप करते हो, आपके लिए ये स्थिति सितंबर 2024 लाभ का है, आपकी कमाई का है। जो लोग जॉब कर रहे हैं उन लोगों को जॉब स्विच करने से पहले थोड़ा सा सोच लेना है, क्योंकि 14 मई 2025 से जो स्थिति बनेगी वो बहुत शानदार बनेगी। उससे पहले शनि राशि से 11वें भाव में आ जाएंगे 29 मार्च 2025 से, तो आपके जीवन का सबसे अच्छा पीरियड आने वाला है जो 23 फरवरी 2028 तक चलेगा। तो आइए अब बात करें आपके इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है। सितंबर 2024 में जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो कॉपर पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, सिल्वर में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और साथ ही साथ स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने वाले वो इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, टेक्सटाइल के बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, मार्केटिंग की सर्वे की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या टेलीकॉम से संबंधित, चैनल से संबंधित, टीवी से संबंधित, फिल्म लाइन से संबंधित कोई अच्छी स्क्रिप्ट मिल जाती है तो आपको उसमें इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा बेटर है। और आप चाहें तो कोई स्टार्टअप में भी इंटरेस्ट लेकर के उसमें भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट आपको ज़रूर करना चाहे एसआईपी से इन्वेस्टमेंट करें या और गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करें, आपको छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट की आदत डालनी चाहिए और वो इन्वेस्टमेंट देखते ही देखते बहुत बड़ा हो जाता है। जैसे कि हम अपने बच्चों को देखते हैं, हमको जो ही पीछे हम देखते हैं कि हमने अपने बच्चों को बहुत छोटा छोटा देखा हुआ है जब स्कूल छोड़ने जाते थे और आज उनकी स्थिति शादी के लायक हो चुकी है या आज या आज उनके बच्चे के बच्चे भी हो चुके हैं। तो समय देखते देखते बहुत तेज़ी से जो आगे बढ़ता है और इन्वेस्टमेंट भी उसी तेज़ी से बढ़ता है। अब बशर्ते आपने इन्वेस्टमेंट को सही अपनाया हो। आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से सुख भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है और इस भाव में सूर्य विराजमान है स्वग्रही होकर के, लेकिन इस पर शनि की दृष्टि है, वो भी स्वग्रही है। तो ऐसी स्थिति में सूर्य और शनि जो कि पिता पुत्र होते हुए भी विरोधी है, ये आपको भी अपने पारिवारिक स्थिति में डिस्टर्ब कर सकते हैं। और 4 सितंबर के बाद में आपके परिवार में आर्ग्यूमेंट ज़्यादा हो सकती है, आप डोमिनेटिंग हो सकते हैं या आप बहुत ज़्यादा हावी होने का प्रयास कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो आपको उकसा रहे हैं, जो आपको कहीं ना कहीं आपको जानबूझकर चिढ़ा रहे हैं, वो स्थिति आपके लिए नेगेटिव हो सकती है, परेशानी वाली हो सकती है। आपके अपने घर में भी अपने जो पेरेंट्स हैं उनके साथ में ट्यूनिंग बिगड़ सकती है, एडजस्टमेंट आपका बिगड़ सकता है। वो आपको सावधान होकर के उस चीज़ को बहुत अच्छे ढंग से पार करना है। 16 सितंबर तक तो आपको अपने ऊपर कंट्रोल ज़्यादा रखना है, क्योंकि बात अगर बिगड़ गई तो काफ़ी लंबे समय के बाद ही ठीक हो सकती है। और लोग ज़्यादातर अक्सर लोग बातचीत करना बंद कर देते हैं। वो बातचीत बंद करना कोई भी बात का या मतभेद का सॉल्यूशन नहीं है, समाधान नहीं है। बातचीत तो आपको करनी ही पड़ेगी, जब भी बातचीत करेंगे तभी समाधान निकलेगा। तो बातचीत बंद नहीं करनी है, शांत रह करके उनकी सुने, वो ज़्यादा बेटर है। और जहाँ पर आपके अधिकारों के ऊपर चोट लगती है या अधिकार में कमी करते हैं, जानबूझ करके साइडलाइन करते हैं, तो फिर बोलना भी पड़ता है। जहाँ ज़रूरत हो वहाँ ज़रूर बोलें, जहाँ वाद विवाद की गुंजाइश है, जहाँ शांत रहने की गुंजाइश है, वहाँ पर शांत रहें, वो ज़्यादा बेटर है। आइए अब बात करें आपकी शिक्षा के सुख की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है। फिफ्थ हाउस के अधिपति बुध हैं, जो कि अपनी जो उच्च राशि है उनसे लाभ भाव में स्थित है। राहु की दृष्टि दोनों ही भाव पर है, जहाँ पर बुध स्थित है और जहाँ पर बुध का भाव है वहाँ पर भी, शिक्षा भाव पर भी। मंगल, बृहस्पति, राहु, तो आपको इन सभी की दृष्टियाँ शिक्षा भाव पर होती दिखाई देगी और उसका आपको फायदा भी नजर आएगा। शनि यहाँ पर स्वग्रही है, लेकिन शनि की दृष्टि नाश भाव पर, एक्सपेंसेस भाव पर, फोर्थ हाउस पर और सेवन्थ हाउस पर है। लेकिन जो बृहस्पति की दृष्टि है, क्योंकि हम जो बात कर रहे हैं एजुकेशन की बात कर रहे हैं, संतान की बात कर रहे हैं, उसका कारक भी बृहस्पति है। शुक्र राशि से पंचम भाव तक शुभ फल देता है। चाहे शुक्र राशि का अधिपति होकर के नीच राशि में, उसके बावजूद भी आपको त्रिकोण में स्थित होने का फायदा जरूर मिलेगा। और आने वाले समय में शुक्र जब स्वग्रही हो जाएंगे तो बहुत सी राशियों के लिए यहाँ पर एक योग बनेगा, मालव्य योग, जो पंच महापुरुष में से योग एक कहलाता है। तो सितंबर 2024 में आपके एजुकेशन के सेक्टर में जो लोग भी मार्केटिंग के लोग हैं या कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, मार्केटिंग के स्टूडेंट हैं, और या फिर टेलीकॉम सेक्टर के स्टूडेंट, टेलीकॉम इंजीनियरिंग की बात कर सकते हैं, या मास मीडिया के स्टूडेंट्स हैं, संगीत के स्टूडेंट्स हैं, उन सभी लोगों के लिए ये स्थिति बहुत ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर आपकी एजुकेशन का फ़ायदा भी आपको मिलेगा, प्लस आगे बढ़ने के आपको कोई न कोई मौके भी मिलेंगे। कोई सेमिनार में हिस्सा लेने का मौका मिल सकता है, या आपके कैंपस में आकर के कोई एक्सपर्ट लोग कोई उनको मीटिंग कर सकते हैं, कोई सेमिनार कर सकते हैं, उसमें भी आपको अटेंड लेना आपको अटेंड करना चाहिए। जो लोग फाइनेंस का सब्जेक्ट ले, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट लेकर के फाइनेंस के अंदर कुछ न कुछ कर रहे हैं, और मा और या फिर वे लोग जो लिटरेचर की पढ़ाई कर रहे हैं, स्पिरिचुअल साइंस से संबंधित कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी सितंबर 2024 बहुत सुखद है, बहुत अच्छा है। इंजीनियरिंग के जो भी स्टूडेंट हैं, वो इंजीनियरिंग आईटी सेक्टर हो सकता है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, सिविल इंजीनियरिंग हो सकता है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो सकता है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो सकता है, माइनिंग इंजीनियरिंग हो सकता है, एग्रीकल्चर से संबंधित कोई भी स्टडीज़ हो सकती है। उसमें जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी ये समय काल बहुत ज़्यादा बेटर है। आपकी ग्रास्पिंग, आपकी नॉलेज, आपकी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ेगी, प्लस आपका माइंड डेवलप होगा। आइए अब बात करें संतान की। संतान के लिए भी राशि से फिफ्थ हाउस से ही विश्लेषण किया जाता है। तो आपको सितंबर 2024 में संतान की संतान प्राप्ति की संभावना है, संतान की आर्थिक उन्नति हो सकती है, उनके साथ में रिलेशन सुधर सकते हैं, या ये बोल सकते हैं विचार विमर्श से बहुत अच्छी स्थिति आ सकती है, उनका विवाह तय हो सकता है। सब मिला करके संतान के ऊपर कोई कोई इन्वेस्टमेंट हो सकता है, खर्चा हो सकता है। संतान के ऊपर खर्चा खर्च नहीं कहा जाता है, वो इन्वेस्टमेंट ही कहा जाता है। आप उनको पाल रहे हैं, आप उनको अच्छे संस्कार दे रहे हैं, आप उनको किसी न किसी योग्य बना रहे हैं, लायक बना रहे हैं, इसलिए पैसा खर्च कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में संतान का सुख, संतान के साथ में अच्छी ट्यूनिंग, ये सब कुछ आपको नजर आएगी। और यदि आपकी संतान विवाहित है तो उनकी संतान की भी संभावना है, ऐसी सूचना भी आपको सितंबर 2024 में मिल सकती है। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं के विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है और इस भाव का अधिपति शुक्र है, जो कि शुक्र नीच राशि के, लेकिन राशि से फिफ्थ हाउस तक शुक्र गोचर के अनुसार शुभ रिजल्ट देते हैं। लेकिन वो राशि के अधिपति भी हैं, रोग भाव के अधिपति भी हैं और शुक्र केतु के साथ में ऐसी स्थिति में मति भ्रम की स्थिति हो सकती है। ठीक है, आप गलत लाइन में जा सकते हैं, गलत संगति में जा सकते हैं, एक प्रकार से कामांध वाली स्थिति जिसको बोला जाता है वो स्थिति बन सकती है। तो ऐसी स्थिति में आपकी दोस्ती गलत हो सकती है या आपकी दोस्ती में दरार आ सकती है, आपको कुछ न कुछ बदनाम होने का मौका मिल सकता है, और या फिर आपको कोई न कोई ऐसे रोग हो सकते हैं जिसको गुप्तांग संबंधी रोग बोल सकते हैं, इन्फेक्शन संबंधी रोग बोल सकते हैं, फंगस से संबंधी रोग बोल सकते हैं। ऐसा कुछ न कुछ एबनॉर्मल पार्ट में आपको रोग परेशान कर सकते हैं, वो चाहे फर्टिलाइजर अंग भी हो सकते हैं, उससे आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। जो महिलाएं गर्भवती है उनको ज़्यादा ध्यान रखना है, ज़्यादा केयर करनी है अपनी। और साथ ही साथ जो यंगस्टर्स हैं, जो एक प्रकार से टीनेजर हैं और यंग होने की ओर आगे बढ़ रहे हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा सावधान रहना है। अपने आप को आप सिर्फ दिखाने के लिए ये बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं या आप अपने आप को प्रदर्शित करना चाहते हैं कि आप कितने बड़े हो चुके हैं, उसमें आपको कोई चोट लग सकती है, इंजरी हो सकती है, ब्लड लॉस हो सकता है, और या फिर लड़ाई झगड़े में कहीं ना कहीं आपके ऊपर एफआईआर हो सकती है। तो जो पेरेंट्स हैं वो भी ध्यान रखें, बहुत छोटी उम्र में बच्चों को जिम जाने से रोकें, क्योंकि एक बार अगर कोई इंजरी हो गई छोटी उम्र में तो उसको वापस संवारना या उस अंगों को वापस रीएक्टिवेट करना बहुत भारी मुश्किल का काम होता है। आइए अब बात करें आपके शत्रुओं की, आपके विरोधियों की। 2024 सितंबर में आप गलत सोच विचार करके अपने रिश्ते को ख़राब कर सकते हैं। आपकी हरकतें नेगेटिव हो सकती है या आपकी हरकतें फ़ायदा उठाने की हो सकती है, उससे स्थिति खराब होगी, आपका रिश्ता टूट सकता है, आपके रिश्ते में दरार आ सकती है या आपकी सोच बदल सकती है। उस सोच को आपको ठीक करना है, उस सोच को बदल करके एक प्रकार से यहाँ पर आपको पॉजिटिव पर्सन बनना है जो अपनी फ्रेंड के काम आए, जो उनको सही राह दिखाए और जब भी उन पर मुसीबत हो उन मुसीबत में उनके साथ खड़ा रहे। इसे ही फ्रेंडशिप कहते हैं, इसे ही दोस्ती कहते हैं। वो दोस्ती का दायरा बहुत व्यापक है, उसको निभाइए, ना कि उनका फ़ायदा उठाइए। आइए अब बात करें आपके गृहस्थ सुख की, आपके दाम्पत्य सुख की।
राशि से सप्तम भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव के अधिपति मंगल हैं, जो कि अपनी राशि से षडाष्टक कर रहे हैं। सप्तम भाव पर राहु की दृष्टि है, शनि की दृष्टि है, बृहस्पति की दृष्टि है। बृहस्पति की दृष्टि यहाँ पर आपको बचाने का काम करेगी और शनि और राहु की दृष्टि आपको किसी न किसी ढंग से पीड़ित कर सकती है, परेशान कर सकती है। तो ऐसी स्थिति में छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आएगा, छोटी-छोटी बातों पर मतभेद हो सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग बन सकती है और या फिर घर वाले ही किसी न किसी ढंग से आपको भिड़ा सकते हैं अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए। और या फिर बहुत लोगों की आदत होती है, घर में शांति उनको पसंद नहीं आती। जो दंपति एकदम स्नेह से, अपनत्व से, प्यार से रह रहे हैं, उनके बीच में कैसे आपस में लड़ाई झगड़ा कराया जाए, वाद विवाद कराया जाए, वो उसमें ही खुश रहते हैं। अर्थात दूसरों की आग में घी डालना लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है, आज के युग में ज़्यादातर ये देखते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पर बातचीत का दायरा ज़्यादा रखना चाहिए। जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है उसको आप अकेले में ही बातचीत करके निपटा लें। जो लोग चाहते हैं कि आप लड़ाई झगड़ा करें उनके साथ में आप वैसे ही बने रहें कि आपके बीच में लड़ाई झगड़ा चल रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर आप समझदार बने रहें कि आपको कौन लड़ाना चाहता है ये आपको मालूम चल जाएगा। तो आस्तीन के सांप कौन है उनको पहचानें और समय पर उन्हें दूर करें। जिन लोगों की विवाह की बातें चल रही है, लगभग फाइनल स्टेज पे है, उन लोगों को भी थोड़ा ठहरना पड़ सकता है, क्योंकि ये समय एटलीस्ट इस समय स्थितियां सुखद नहीं है, उसको ध्यान रखना है। और आप छोटी-छोटी बातों पर या दूसरों के कहने पर अपने जीवन साथी से लड़ाई झगड़ा नहीं करें, ना उनके बारे में कुछ गलतफहमी पालें, ये ध्यान रखने की आवश्यकता है। अतः आप शांति धारण करें, एक दूसरे को समझें, एक दूसरे के इमोशंस को जानें, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनके जीवन में कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है, या वो लोग जो प्रेम प्रसंगों में या कोई न कोई रिलेशनशिप में, तो उसके लिए राशि से फिफ्थ हाउस, सेवन्थ हाउस और शुक्र की इंपॉर्टेंस रहती है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर शुक्र और केतु एक साथ में विराजमान है और राहु की दृष्टि है, तो ऐसी स्थिति में दोस्ती में दरार आ सकती है या आपस में गलतफहमियाँ पैदा हो सकती है, या आपको ऐसा लग सकता है कि आपका अधिकार है उन पर हावी होने का, या जो आप चाहते हैं वो सब कुछ आपको मिल जाए। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर बदनामी हो सकती है, या आप अपनी जो दोस्ती है, रिलेशनशिप है, उसका इस्तेमाल गलत कर सकते हैं, या आपका दिमाग में गलत विचार आ सकते हैं। शुक्र और केतु जहाँ पर आदमी को एक प्रकार से कामांध बना देते हैं, वहाँ उसको ये पता नहीं चलता कि सही क्या है गलत क्या है। ऐसी स्थिति में आपकी दोस्ती में दरार आ सकती है, रिलेशनशिप आपकी टूट सकती है, या जो विश्वास आपने कमाया है, विश्वास आपने बनाया है, वो विश्वास खो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में फ्रेंडशिप को अधिकार नहीं माना जा सकता है। फ्रेंडशिप का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी जो भी मन मर्जी होगी वो आप करेंगे। ऐसी स्थिति में जो आज के युग में दोस्ती है उसको किसी और संदर्भ में लिया जाता है, उससे सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि एक छोटा सा आरोप आप पर आपकी ज़िंदगी खराब कर सकता है, आपका कैरियर तबाह कर सकता है। आइए अब बात करें हाउसवाइफ की, अर्थात गृहिणियों की।
सितंबर 2024 में आप कितना भी मेहनत करें अपने घर वालों के लिए, परिवार वालों के लिए, ससुराल वालों के लिए, आपकी सास आप पर हावी रहने का पूरा पूरा भरसक प्रयत्न करेगी और आप कितना भी मेहनत करेंगे, उनके अनुसार चलेंगे, फिर भी आपको यश नहीं मिल पाएगा। आपके दाम्पत्य सुख में, गृहस्थ सुख में भी कुछ न कुछ बाधा की स्थिति रहेगी और आपके परिवार वालों के साथ में पटरी ठीक ढंग से नहीं बैठ पाएगी। तो ऐसी स्थिति में जब तक कि शुक्र सही स्थिति में नहीं आ जाते हैं, वहाँ तक आपको ध्यान भी रखना पड़ेगा। राशि से टेंथ हाउस का शनि कंटक शनि भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना है। और राहु की दृष्टि सप्तम भाव पर है, ऐसी स्थिति में मिसअंडरस्टैंडिंग स्थिति, मतभेद की स्थिति या कुछ कुछ गलत फहमियाँ जानबूझ करके आपके सामने लाई जा सकती है या आपके बारे में फैलाई जा सकती है, उसको आपको ध्यान से टैकल करने की आवश्यकता है। बहुत बार आप सिर्फ साइड में हो जाएं, बिना बोले हुए सरक जाएं, उससे भी आप बहुत सी स्थितियों को ठीक ढंग से टैकल कर सकते हैं, क्योंकि पर्दे के पीछे से जो स्थिति को देखना ज़्यादा बेटर है वनस्पत के सामने आकर के लड़ाई झगड़ा करें। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस की। और इसके लिए एक भाव जिम्मेदार है जिसे दसम भाव कहा जाता है, ज़्यादातर उसे कर्म भाव या प्रोफेशन भाव भी कहते हैं। शनि राशि से दसम भाव में स्वराशि का है, इसे पंच महापुरुष में से एक योग शश योग कहा जाता है, जो कि राजयोग से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर तो आपके बारे और भी ज़्यादा बेटर है। भाग्य का अधिपति शनि कर्म भाव में, भाग्यवशात आपके कामकाज ज़्यादा बढ़ेंगे, भाग्यवशात आप जो भी डिसीजन लेंगे वो डिसीजन आपके सही बैठेंगे। आप जिस कामकाज के लिए ट्राई कर रहे हैं वहाँ आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, वहाँ स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, डेयरिंग बढ़ जाएगी। इसलिए आप कामकाज को ज़्यादा व्यापक स्तर पर करेंगे या बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट देखेंगे। विशेषकर वे लोग जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो फैब्रिकेशन से जुड़े हुए हैं, मशीनरी से जुड़े हुए हैं, ट्रांसपोर्ट से जुड़े हुए हैं, या फिर वो लोग एजेंसी बिजनेस या कमीशन एंड ब्रोकरेज से जुड़े हुए हैं, डिस्ट्रीब्यूशन से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए सितंबर 2024 बहुत ज़्यादा शुभ है और आने वाले कुछ महीने ज़बरदस्त ढंग से आपको सपोर्ट करते रहेंगे। राहु राशि से इलेवेंथ हाउस में आपको अच्छी प्लानिंग दे रहे हैं, एग्जीक्यूशन दे रहे हैं, तो राशि से टेंथ हाउस में शनि आपको बहुत ज़्यादा कर्मशील बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनती भी बना रहे हैं। तो भाग्य और कर्म दोनों का साथ आपको यहाँ मिल रहा है। तो आप में से वे लोग जो लॉयर हैं या बहुत बड़े सर्जन हैं, बहुत बड़े टेक्नीशियंस हैं या कोई एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स हैं, उनके लिए यहाँ पर नए ग्रुप से जुड़ने का, नई डील मिलने का, नया काम मिलने का वो जोश बरकरार रहेगा। कुछ न कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपांशन वाली स्थितियाँ आने वाली है। साथ ही साथ वे लोग जो जॉब में हैं उनके लिए स्थितियाँ बहुत अच्छी है, लेकिन जॉब स्विच करने के लिए मैं अभी आपको नहीं उकसाऊंगा या आपको नहीं बोलूँगा, उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा मार्च 2025 निकल जाने का, क्योंकि राशि से इलेवेंथ हाउस में शनि जो ही प्रवेश करेंगे आपके लिए बहुत सारे दरवाजे खुल जाएंगे। आज की तारीख में एक दरवाज़ा है जो आपको खुला दिखाई दे रहा है, लेकिन अप्रैल 2025 में आपको 10 दरवाजे खुले हुए दिखाई देंगे। इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है। जो अनाज का काम करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी का काम करते हैं, लाइजनिंग का काम काज करते हैं, उनके लिए भी सितंबर 2024 बहुत ज़्यादा सुखद है। तो साथ ही साथ 4 सितंबर से जब सेकंड हाउस का अधिपति और फिफ्थ हाउस का अधिपति, फिफ्थ हाउस के लिए डे टू डे की इनकम से जोड़ा जाता है, सेकंड हाउस धन और संपत्ति से जोड़ा जाता है। इन दोनों का स्वामी जो बुध है सूर्य के साथ में ज्वाइन करेंगे तो उस समय आपको मार्केटिंग में फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा, ट्रेडिंग में फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में जो लोग एजेंसी बिजनेस करते हैं, कमीशन एंड ब्रोकरेज का कामकाज करते हैं, साथ ही साथ वे लोग जो कागज़, कपड़ा, प्रिंटिंग, टेक्सटाइल से संबंधित कामकाज करते हैं, जिनका अपना न्यूज़पेपर या मैगजीन निकलती है, जो यूट्यूबर्स हैं, जो ब्लॉगर्स हैं, यहाँ उनके लिए भी स्थितियाँ बहुत सुखद है। और जो स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं उनको भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि मिलने के योग है, यश मिलने के योग है। तो यहाँ पर आपके लिए सुखद स्थितियाँ हैं आपके कामकाज में। जो भी कामकाज, जो जॉब में उनके लिए स्थितियाँ कोई नेगेटिव नहीं है, जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रो के चांसेस हैं, और जो बिजनेसमैन हैं वो यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं, वो यहाँ पर भाग्य का साथ उनको बहुत ज़बरदस्त मिलने वाला है, इसलिए आपको नेगेटिव जो फल है वो नहीं मिलने वाला है, नुकसान नहीं होगा, यहाँ पे कुछ ना कुछ बेटर ही हो सकता है, और इसलिए आप डेयरिंग करेंगे तो भी फायदे में ही रहेंगे। आइए अब बात करें मासिक राशिफल सितंबर 2024 के उपायों की। आपको 18 सितंबर से शुक्र के उपाय करने पड़ेंगे। जब शुक्र आपकी राशि के अधिपति रोग भाव में आ जाएंगे और वहाँ से अगली राशि वृश्चिक राशि में जाएंगे, वहाँ तक आपको जब तक शुक्र धनु राशि में नहीं आ जाते हैं वहाँ तक दो राशियों के लिए शनि शुभ नहीं माने जाते हैं। राशि से सिक्स्थ हाउस में, राशि से सेवन्थ हाउस में कंटिन्यू ये दो जो ट्रांजिट है शुक्र के, उसमें शुक्र के उपाय करने पड़ेंगे। और शुक्र के उपाय में आपको हर शुक्रवार की शाम को सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान करना है। अगर हो सके तो दुर्गा कवच का पाठ करें या फिर श्री सूक्त का पाठ करें, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। और या फिर छोटा सा मंत्र ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः, इस मंत्र का जाप करें तो भी बहुत बेटर हो सकता है। शुक्र के उपाय करने से आपको राहत मिलेगी। रत्नों की बात करें तो आपकी राशि के जो तीन त्रिकोण हैं, हीरा, पन्ना, नीलम, रत्न या उपरत्न, जब एक साथ में धारण करेंगे उसे ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाता है। और जो लोग राशि कुंडली के लक्ष्मी योगों का फल प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें वृष राशि के लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट को धारण करना चाहिए। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप अपने आप को ज्योतिषी नहीं बनाएं, या जो लोग पढ़ करके, जो लोग कहीं पर भी जहां हाथ डाला कुछ न कुछ मिल गया उसी को अपने ऊपर लागू करने लगते हैं, तो वो आपके लिए गलत हो सकता है, नुकसानदेह हो सकता है। जो चीज़ आपको नहीं आती है वो करने का प्रयास नहीं करना है। ठीक, आप डॉक्टर नहीं हैं तो आप फिर आप डॉक्टर बनने का कोशिश मत कीजिए। किसी को भी कुछ भी दवाई लिख देंगे, मुझे सही लगी थी दवाई इसलिए मैंने दूसरे को भी दे दी, तो उसके लिए जीवन के लिए घातक हो सकती है। ठीक उसी ढंग से ज्योतिष भी एलिमेंट साइंस है।
आपकी कुंडली में क्या अच्छा है, क्या बुरा है, कौन सी चीज़ को आपको जो स्ट्रॉन्ग करना है और कौन सी चीज़ को डाउन करना है, ये एप्लीकेशन स्ट्रेटेजी है, प्लानिंग है जो खेलनी पड़ती है। एक astrologer, प्रोफेशनल astrologer इसको सही ढंग से इस्तेमाल कर सकता है। आपके फ्रेंड ने जो साथ में काम करते हैं उन्होंने बोल दिया ये रत्न आप पहन लो, आपने उनके कहने से रत्न पहन लिया, वो आपके लिए घातक हो सकता है। आपको याद रखना है कि चंद्रमा नीच राशि का है और अगर आप चंद्रमा पहनेंगे तो वो आपकी नेगेटिविटी को और बढ़ाएगा, आपको और इमोशनल बना देगा, आपको डिप्रेशन में धकेल देगा। तो ये स्थितियां हैं जिससे आपको यही करूं, यही बोलना चाहता हूं कि एक सही परामर्श आपका भाग्य बदल सकता है, आपका जीवन बदल सकता है। इसलिए प्रोफेशनल लोगों से सलाह लें। आपको मालूम ही नहीं है आप कहाँ पर टाइप करके किसको क्वेश्चन भेज रहे हैं और वहाँ से कुछ भी आंसर आ जाता है और फिर वो आंसर लेकर के फिर आप जब प्रोफेशनल्स के पास में जाते हैं तो फिर वो आपको सही ढंग से ट्रीट नहीं करते, क्योंकि उनको लगता है ये आदमी अपनी लाइफ के लिए सीरियस नहीं है। ज़्यादातर लोग आते हैं, मैं आखिरी उम्मीद के रूप में आपके पास आया हूँ, तो इसका मतलब यही है कि भाई इससे पहले आपने इतने चक्कर इधर इधर क्यों काटे, जब आपका समय का नुकसान भी किया, पैसे का नुकसान भी किया, जो नहीं पहनना था वो सब पहन लिए, उससे आपने नुकसान ही किया। और जो वैदिक साइंस है, वैदिक साइंस को वैदिक साइंस के रूप में ही अपनाइए, सही उपाय कीजिए, सही पूजा पाठ कीजिए, हवन वगैरह जो यज्ञ वगैरह है उनका फ़ायदा ज़बरदस्त होता है। ऐसे ही टोटकों में उलझे रहे, शक्कर के इतने दाने, पांच लौंग ले लीजिए, ये कर दीजिए, वो कर दीजिए, ये टोटकों से दुनिया नहीं चलेगी, ये टोटकों से ज्योतिष नहीं चलती है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में जब भी जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई जिज्ञासा हो तो फ़ोन करके पूछिए। कोई डाउट है आपको अपनी कुंडली के बारे में तो आप फ़ोन करके पूछ सकते हैं। मैं हमेशा बोलता हूं कि ये स्क्रीन पर नंबर दिए हुए हैं, इस पर संपर्क करें। आप अपने जो भी प्रॉब्लम है, अपनी डिटेल, जन्म डिटेल बताएंगे, प्रॉब्लम बताएंगे तो वापस आपको आंसर आएगा। वो आंसर मैं ही लिख करके दे रहा हूँ या मोहित लिख करके दे रहे हैं, वही आपको बतलाया जाएगा, आपको सब कन्वे किया जाएगा। वो स्टाफ अपनी तरफ से कोई भी ज्योतिष विश्लेषण नहीं करने वाला है, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में जब भी समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो तो अपनी कुंडली का विश्लेषण कराएं, समय समय पर कराएं, वर्ष में एक बार जरूर कराएं। स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क करके या व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज ड्रॉप करके भी अपॉइंटमेंट फिक्स किया जा सकता है। आप और मैं ही बात करेंगे। आप कोई भी कंट्री में, कोई भी शहर में रहते हो, आप अपने फ़ोन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू या टेलीफोन कंसल्टेंसी के थ्रू अपनी जिज्ञासाओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। जो भी समस्या है उस पर डिस्कस कर सकते हैं और उसको सबसे पहले लिख करके रख दीजिए ताकि आपसे कोई क्वेश्चन मिस नहीं होगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।